हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम सीखेंगे Gents sweater design. ये इस तरह से बन के आता है और चार सिलाइयों का ये डिज़ाइन है। आगे ये इस तरह दिखता है और बैक साइड इसका इस तरह से बन के आता है। आइए सीखते हैं डिज़ाइन की पहली रो। पहली रो में पहला वाला फंदा हम सीधा बना लेंगे, एक फंदा सीधा बना लेंगे और इस फंदे को बिना बुने उतार लेंगे। इसके बाद चार फंदा सीधा, एक, दो, तीन, चार। ये चार फंदा सीधा बनाने के बाद जिस फंदे को बिना बुने उतारा था उस उस फंदे को इन चार फंदों के ऊपर से इस तरह से ले लेंगे। फिर तीन फंदा उल्टा, एक, दो, तीन फंदा उल्टा, धागा को आगे की तरफ रखेंगे। पहला वाला फंदा बिना बुने उतार लेंगे। फिर चार फंदा सीधा बना लेंगे, एक, दो, तीन, चार। जो फंदा बिना बुने उतारा है उसको इन चार फंदों के ऊपर से इस तरह से ले लेंगे। फिर तीन फंदा उल्टा बनाएंगे, एक, दो, तीन फंदा उल्टा। इस साइड वाला फंदा है इसको हम सीधा बना लेंगे। डिज़ाइन की पहली रो हमारी कंप्लीट हो चुकी है। अब डिज़ाइन की दूसरी रो बैक साइड, दूसरी रो में ये वाला फंदा हम उल्टा ही बना लेंगे और ये तीन फंदे दिख रहे हैं इसको भी हम बैक साइड से एक उल्टा बना लेंगे। इस इस तरह से एक, दो, तीन। तो एक, दो, तीन, चार फंदे हमारे उल्टे बने हैं। तो ये चार फंदे हैं, इनमें हमने पहला वाला फंदा तो हम उल्टा बना लेंगे। तो यहाँ हमारे पांच फंदे हो गए हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच। धागा को आगे की तरफ रखेंगे, पहला वाला फंदा हम सीधा बना लेंगे। एक फंदे को सीधा बनाने के बाद जो ये फंदा दिख रहा है इसको भी हम सीधा बना लेंगे। इस तरह से इसको भी हम सीधा बना लेंगे।
इस फंदे को सीधा बनाने के बाद एक फंदा और सीधा बना लेंगे। ये तीन फंदे हमारे बैक साइड से सीधे बनेंगे। इसके बाद हम पांच फंदे उल्टा बनाएंगे। एक फंदा यहाँ से लेंगे और इन पांच फंदों को उल्टा बना लेंगे। एक, दो, तीन, चार और जो ये ग्रुप में है फंदे, इनमें से एक ये पांचवा। ये पांच फंदे हमारे उल्टे बन गए हैं। फिर धागा को आगे की तरफ रखेंगे। फिर इसके बाद एक फंदा हम सीधा बना लेंगे और जो ये फंदा दिख रहा है इसको उठा के इसको भी हम सीधा बना लेंगे। दो फंदा, फिर एक फंदा सीधा। यहाँ पर तीन फंदे हमारे बैक साइड से सीधे बन गए हैं जो आगे से उल्टे होंगे। ये दो फंदा है, इसको हम उल्टा उल्टा करके बना लेंगे। डिज़ाइन की दूसरी रो भी हमारी कंप्लीट हो चुकी है। अब डिज़ाइन की तीसरी रो में जो फंदा जैसा दिखता है उसको वैसे ही बना लेंगे। दो फंदे ये सीधे दिख रहे हैं, इनको सीधा बना लेंगे और इन तीन फंदों को उल्टा बना लेंगे जो बैक साइड से सीधे बने हैं। इनको तीन फंदे को उल्टा बना लेंगे। तीसरी रो है डिज़ाइन की और इन पांच फंदों को सीधा बना लेंगे। एक, दो, तीन, चार, ये पांचवा फंदा। धागा को अपनी तरफ लेंगे, यहाँ तीन फंदे उल्टा बना लेंगे। एक, दो, तीन, पांच फंदा सीधा। एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये तीसरी रो हमारी कंप्लीट हो चुकी है। डिज़ाइन की चौथी रो, चौथी रो में भी जो फंदा जैसा दिखता है उसको हम वैसे ही बना लेंगे। पांच फंदे उल्टा और तीन फंदा बैक साइड से सीधा बना लेंगे। तीन फंदा सीधा। ये चौथी रो भी हमारी कंप्लीट हो चुकी है। यहाँ पर दो फंदा साइड में उल्टे हैं तो इसको हम उल्टे बना लेंगे। चौथी रो भी हमारी कंप्लीट हो चुकी है। अब हम दूसरा डिज़ाइन शुरू करेंगे। ये दो सीधे हैं तो इसको हम सीधे ही बना लेंगे और ये उल्टे फंदे हैं, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन फंदा उल्टा। यहाँ हम वो रिपीट करेंगे जो हमने फर्स्ट रो में किया था। पहला वाला फंदा बिना बुने उतार के एक, दो, तीन, चार फंदे को हम बना लेंगे और जो फंदा बिना बुने उतारा है उसको हम इन चारों फंदों के ऊपर इस तरह से ले लेंगे। यहाँ तीन फंदा उल्टा, एक, दो, तीन, यहाँ इस फंदे को इस तरह से हम ले लेंगे। फिर एक, दो, तीन, चार फंदा हमने बनाने के बाद फिर ये जो फर्स्ट वाला फंदा है जिसको हमने बिना बुने उतारा था, इसको हम इस तरह से इन चारों फंदों के ऊपर से इस तरह से ले लेंगे। दूसरी डिज़ाइन की दूसरी सिलाई दूसरी सिलाई में इन फंदों को पहला वाला फंदा हम ये उल्टा बना लेंगे। फिर धागा को आगे की तरफ़ रखेंगे, फिर एक फंदा हम सीधा बनाएँगे और जो ये दिख रहा है इसको भी हम सीधा बना लेंगे और एक फंदा और सीधा बना लेंगे। जो ग्रुप में है उसमें हम पहला वाला फंदा उल्टा बना लेंगे, फिर तीन फंदे हम सीधे कर लेंगे इसको। यहाँ फिर ये एक फंदा है और यहाँ जो तीन सीधे सीधे हैं ये चार फंदे हो गए, एक, दो, तीन, और यहाँ एक फंदा लिया था ये, तो हमारे ये चार फंदे हो गए। फिर ये ग्रुप जो दिख रहा है आपको, इसमें से हमने पहला वाला फंदा हम उल्टा बना लेंगे, धागा को आगे की तरफ़ रखेंगे, फिर एक फंदा हम सीधा बनाएँगे और इसको भी हम सीधा फंदा बना लेंगे। ये जो ये जो दिख रहा है इसको भी हम उठा के, इस फंदे को उठा के इसको सीधा बना लेंगे, फिर एक फंदा और सीधा बना लेंगे। ये तीन फंदे हमारे सीधे हो गए हैं। अब पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, साइड वाला है इसको भी हम उल्टा ही बना लेंगे। ये इस तरह से बन के आएगा फ्रेंड्स। से इन्हीं चार सिलाइयों को बार बार रिपीट करना है। Gents sweater design है ये, आप देख सकते हैं इसको पूरा बन के ये इस तरह से दिखेगा। आप फुल स्वेटर में भी इसको अप्लाई कर सकते हैं, हाफ स्वेटर में भी इस डिज़ाइन को अप्लाई कर सकते हैं। चार सिलाइयों का बेहद आसान डिज़ाइन, आप इसको फुल स्वेटर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा, Gents sweater में। Thank you. फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ।